बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी अच्छे हैं। तो आज हमने बनाया है प्याज गोश्त। तो यहाँ पर बहुत हल्के मसालों के साथ हमने इसे बनाया है। तो एक किलो गोश्त लिया है। इसमें हम सबसे पहले दो गिलास फुल भर के पानी डाल देंगे। इसी के साथ दो टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे। नमक डेढ़ टी स्पून डालेंगे या अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। दो टीस्पून धनिया पाउडर डाल देंगे। तीन साबुत हरी मिर्च डाल देंगे। इन सभी को मिक्स करेंगे और पानी थोड़ा सा मुझे कम लग रहा है तो थोड़ा सा पानी इसमें और डाल देंगे। तो तकरीबन ढाई गिलास के करीब हमने पानी डाल दिया है इसमें। अब इसे इसमें वन फोर कप के करीब तेल डाल देंगे और चार पाँच प्रेशर आने तक इसे कुक कर लेंगे या जब तक कि ये गल नहीं जाता। गैस की फ्लेम मीडियम रखें। अब हमने प्याज तैयार कर लेना है। तो एक कढ़ाई में मैंने दो गिलास पानी गर्म होने के लिए रखे। इसमें सात आठ प्याज को मैंने दो दो टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। इसे अच्छे से उबाल लेना है जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाती और इसकी जो कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। तो ये देखिए उबलने लगे हैं। अब हमने इसे निकाल लेना है और इसका पानी को फेंक देना है और इसको ठंडा करके इसको पीस लेना है। तो ज़रूरत लगे तो दूसरा पानी मिक्स करके इसे पीस लें। इधर गोश्त को चेक कर लेते हैं मटन को। तो यहाँ पर मटन भी हमारा अच्छे से दिख रहा है और इसे चेक करते हैं कि ये कितना गला है। तो मटन काफ़ी गर्म है। तो ये गल चुका है, हल्की सी कसर बाकी है इसमें। तकरीबन 95 परसेंट के करीब ये गल चुका है। कोई कोई पीस में हल्की सी कसर बाकी है। तो इसे करते हैं साइड में और इसमें इधर एक कढ़ाई रखते हैं, इसमें डालते हैं देसी घी। दो से तीन टेबल स्पून भर के डाल लें, इसका स्वाद अच्छा आता है। साथ में दो तीन लौंग डालेंगे, एक हरी इलायची डाल देंगे, आठ दस दाने काली मिर्च का डाल देंगे। गरम मसाला आप चाहें तो और डाल सकते हैं, लेकिन मैं इतना ही यूज़ कर रही हूँ। अब जो प्याज हमने बॉईल करके उसका पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और इस प्याज को हमने दो तीन मिनट तक और भून लेना है घी के साथ, ताकि इसकी जो कच्ची स्मेल और भी जो है वो ख़त्म हो जाए और घी की एक अच्छी सी स्मेल आ जाए, अच्छी सी खुशबू आ जाए। तो ये प्याज को हमने अच्छे से भून लिया है। एक टीस्पून फुल भर के हम काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। साथ में छः सात हरी मिर्च को मैंने दो दो टुकड़ों में कट कर लिया है, इसे डाल देंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे दही। तो दही आधा कप डाल दें और दही ज़्यादा खट्टा नहीं लें। आप चाहें तो दही की क्वांटिटी इसमें बढ़ा भी सकते हैं, इसका टेस्ट अच्छा आता है क्रीमी सा।
अब इसे तीन चार मिनट के लिए हमने और पका लेना है ताकि दही में अच्छा सा उबाल बन के जाए, उबाल आ जाए। और उसके बाद हमने ये जो गोश्त को बना के तैयार किया था इसे डाल देना है। तो हम इसे छान के ले लेंगे ताकि जो हड्डी के बारीक बारीक जो चूरे होते हैं वो नहीं आए। तो मैंने सिर्फ अभी इसमें यखनी डाली है जो हमने बॉईल किया था। उसके बाद हमने जो उसमें तेल और जो मसाले पानी जो बचा है वो इसमें डाल देंगे छानने के बाद। तो मैं इसे छान लेती हूँ, इसी में छान लेती हूँ, अलग से छानने की ज़रूरत नहीं है। तकरीबन आधा कप के करीब पानी और तेल है इसमें। तो मैंने इसे अच्छे से छान लिया है, इसे रखते हैं साइड में। इन सभी चीज़ों को अच्छे से हमने भून लेना है इन मसालों के साथ, दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लें। इसका कलर ऐसा ही रहेगा आप, क्योंकि हमने यहाँ पर लाल मिर्च वगैरह यूज़ नहीं करी है। ये काफ़ी माइल्ड फ्लेवर होता है, इसका ज़्यादा तीखा नहीं होता है। तो इसमें मैंने यहाँ पर अच्छे से भूनने के बाद इसमें तकरीबन डेढ़ गिलास पानी डाला है। तो पानी मैं पहले डाल चुकी थी और तो फिर मैंने आधा गिलास पानी और डाला है इसमें, मुझे कम लग रहा था। तो ये देखिए टोटल डेढ़ गिलास पानी हमने डाला है। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे, क्योंकि अभी ये तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक और पकेगा स्लो फ्लेम पे। अब इसे कवर करके छोड़ देंगे, पंद्रह से बीस मिनट तक हम इसे स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है, अच्छा सा बना है। अब हमने यहाँ पर हरा धनिया डाल देना है फ्रेश बारीक कटा हुआ, और इसे अब हमने अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे डिश आउट करेंगे। इसे गर्मा गर्म आप रोटी के साथ खाएं या चावल पराठों के साथ खाएं, सभी के साथ अच्छा लगता है। तो आप भी बनाएं, ज़रूर बनाएं, इसी तरीके से बनाएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। इस ईद पे एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अल्लाह हाफिज़, बाय।